Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Sheela foam मतलब स्लीप वेल की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को हम लोग कवर करेंगे, जो कि गाइस नंबर लैक्स में दिए गए हैं। इनकम है 637.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 669 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 704.7 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 577.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 598 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 529 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन है, इनकम डाउन हुआ इसके कारण, लेकिन ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस में डाउन हुआ है। बट कंपनी को देखिएगा तो इस बार का जो प्रॉफिट है एक्सेप्शनल आइटम्स में पिछले क्वार्टर में 10.9 करोड़ का खर्च हुआ था, जिसके कारण प्रॉफिट इस बार रिकवर किया है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में रिकवर करने की कोशिश की है, जो कि 60.1 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 60.3 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 75.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में माइनर से डाउन है 14 लैक्स का, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ज़्यादा गिरावट है। वहीं अगर हम इसका नेट प्रॉफिट बात करेंगे तो कंपनी का नेट प्रॉफिट है 44.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 43.3 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 53.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंप्रूव किया है, थोड़ा सा रिकवर किया है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में अभी भी डाउन देखने को मिला है। EPS 4.48 rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। और अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी का जो रेवेन्यू है अगर देखिए तो इंडिया और इंडिया से बाहर एक्सपोर्ट से कंपनी रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि इस बार रेवेन्यू भी एवरेज देखने को मिला है, उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया है क्योंकि ईयर ऑन ईयर के इनकम प्रॉफिट दोनों में गिरावट आई है। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो कंपनी का इनकम है इस बार का अगर हम देखेंगे तो 440 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 471.2 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 515 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट देखने को मिला है। बट एक्सपेंसेस कंपनी का 381.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 397 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 442.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी डाउन है, बट एक्सेप्शनल आइटम्स में पिछले क्वार्टर में लॉस हुआ है 10.9 करोड़ का, इसके कारण कंपनी का प्रॉफिट इस बार इंक्रीज किया है, जो कि 58.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 63 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 72.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन अभी भी देखने को मिल रहा है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में भी डाउन है। नेट प्रॉफिट है 43.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 46.3 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 52 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में गिरावट देखने को मिला है। EPS 4.43 rupees का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। तो गाइस कंसोलिडेटेड हो या स्टैंड अलोन, कंपनी उतना अच्छा रिजल्ट पेश नहीं किया क्योंकि दोनों में कंपनी का इनकम में गिरावट है, बट कंसोलिडेटेड का टैक्सेस इस बार कम पे करने के कारण कंपनी का प्रॉफिट क्वार्टर ऑन क्वार्टर में थोड़ा सा रिकवर किया। अदरवाइज कंपनी बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया, इसको मार्केट नेगेटिव मिलेगा और उसके शेयर्स में कल के दिन फॉल देखने को मिल सकती है। सॉरी, कल के दिन एक्चुअली मंडे को, क्योंकि कल तो सॉरी गाइस कल के दिन ही, एक्चुअली कल फ्राइडे है, तो कल के दिन जो है उसके शेयर में फॉल देखने को मिल सकती है। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।